आज Gautam Budh Nagar के Dadri विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी ने अनुसूचित सम्मेलन किया है। इसमें सैकड़ों लोगों ने भाग लिया और इसकी मुख्य अतिथि रही हैं पूर्व Uttarakhand की गवर्नर और भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्रीमती बेबी रानी मौर्य जी। और इस वक्त बेबी रानी मौर्य जी हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम, किस तरीके से आपने लोगों को बताया कि दलितों की जो सुरक्षा है, जो सम्मान है, वो भारतीय जनता पार्टी में सुरक्षित है, और किस तरीके से इस जनसभा को संबोधित किया और कैसे आपने केंद्र सरकार की उपलब्धियों को बताया कि केंद्र की जो नीति है वो दलितों, पिछड़ों और गरीबों को लेकर के ही बनाई जाती है?
बिल्कुल, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि जो प्रधानमंत्री जी का नारा था सबका साथ सबका विकास, उसके अंतर्गत उन्होंने ऐसी नीतियाँ बनाई, ऐसी योजनाएँ बनाई जो हर गरीब, दलित, पीड़ित, शोषित, पिछड़े तक पहुँचे और आज उनकी नीतियाँ दिखाई भी दे रही हैं, उनकी योजनाएँ दिखाई भी दे रही हैं। केवल जहाँ तक नहीं पहुँच पा रही उसके विषय में जानकारी दी है। और आप जो ये हुजूम देख रहे हो, ये भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ जाटव समाज के भी लोग हैं मेरे साथ खड़े हुए। आज सब ये भारतीय जनता पार्टी में जोश के साथ कार्य कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी में आस्था जता रहे हैं। तो ये योगी जी की और मोदी जी की योजनाएं हैं जिसके कारण आपको ये आज हुजूम दिखाई दे रहा है।
लेकिन बेबी रानी जी, आप जाटो समाज से आती हैं और BJP की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी हैं, और जिस गढ़ में आप अधिसूचित समाज की बात कर रही हैं, ये पूर्व मुख्यमंत्री Mayawati जी का गढ़ माना जाता है और कहा जाता है कि उनका यहाँ पे पैतृक गांव भी है और ये जो विधानसभा है, अगर यहाँ से वो हारती है तो कहीं ना कहीं उनके गढ़ में हार होती है और आप उनके गढ़ में ही उन्हें चैलेंज देने आई हैं।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। मैं उन्हें चैलेंज देने नहीं आई, मैं तो मेरे जो जाटव समाज के कार्यकर्ता हैं उनको आह्वान करने आई हूँ कि आपका मान सम्मान भारतीय जनता पार्टी में, आप भारतीय जनता पार्टी में मेरे साथ कार्य करिए और जब आप कार्य करेंगे तो आपका भी मान सम्मान बढ़ेगा। मुझे भारतीय जनता पार्टी ने गवर्नर बनाया, आज राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हूँ, आगरा की मेयर रही हूँ, तो जो ऐसी पार्टी दलित पीड़ित गरीबों के लिए कार्य करती है तो क्यों ना उसके साथ जुड़ा जाए।
लेकिन अगर Gautam Budh Nagar की बात करें तो ये एक वक्त था कि बसपा का गढ़ था, लेकिन आज BJP का गढ़ बन चुका है। विधायक से लेकर के सांसद, ब्लॉक प्रमुख से लेकर के जिला पंचायत अध्यक्ष सभी BJP के हैं। ये गढ़ बरकरार रहे, इसको लेकर के जो दलित समाज है वो कैसे BJP के साथ जुड़ेगा?
आप देख रहे हैं, आपने ही पहले कहा कि यहाँ पर दलित जाटव समाज के इतने लोग खड़े हैं, सैकड़ों की संख्या में खड़े हैं। आपने तो मेरी बात कह दी है, लेकिन फिर भी मैं यही कहने चाहूँगी कि जाटव समाज आज मेरे साथ खड़ा हुआ है और हम भारतीय जनता पार्टी में और अधिक वोटों से जाटव समाज के साथ पार्टी को जिताएंगे, तब आपको लगेगा कि भारतीय जनता पार्टी।
लेकिन आपसे आखिरी सवाल बेबी रानी जी, लगातार जो राजनीतिक दल हैं, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे बसपा हो, दलित पिछड़ों की बात कर रहे हैं और कहा जाता है कि Uttar Pradesh में अगर सरकार बनानी है तो दलित पिछड़ों को साथ लेके चलना ही होगा। लेकिन दलित और पिछड़े BJP के साथ जुड़े, ऐसी कौन सी योजनाएं होंगी और 2022 को लेकर के BJP का क्या ब्लूप्रिंट होगा?
देखिए, अभी ब्लूप्रिंट तो वो बनाएंगे, अभी उस पर मंथन चल रहा होगा पार्टी का, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि जाटव समाज इसलिए भारतीय जनता पार्टी से जुड़ रहा है, जो मान सम्मान का वो हकदार था वो उसे वहाँ नहीं मिला। और जब कोई भी स्वाभिमानी व्यक्ति होगा, महिला होगी, अगर उसका मान सम्मान नहीं होगा वहाँ तो वो वापस जाके कहीं भी जा सकता है। इसलिए अगर मेरे समाज को मान सम्मान नहीं मिला और वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़ रहा है तो इसमें कौन सी बड़ी बात है।
आपने एक शब्द कहा कि दलित और पिछड़े और जाटो समाज आपके साथ जुड़े, यानी BJP के साथ जुड़े, अगर उन्हें तकलीफ होगी तो उनकी आवाज बुलंद आप करेंगी। तो क्या ये समाज की जिम्मेदारी खास तौर से कहा जाए तो Uttar Pradesh में आपके कंधे पे दी गई है पार्टी की तरफ से?
देखिए, आप इसको इस तरह मत कहिए कि मेरे कंधे पे दिए। जब हम जिस पार्टी में काम करते हैं तो वो पार्टी अगर हमारे ऊपर विश्वास करती है तो हम भी उन पर विश्वास करते हैं। अगर किसी की कोई समस्या होगी तो समाधान तो होगा ही।
तो कुल मिला के ये माना जाए कि 2022 को लेकर के आपने चुनावी बिगुल खास तौर से जाटो समाज में फूंक दिया है आज।
बिल्कुल बिल्कुल फूक दिया है। समाज को भारतीय जनता पार्टी के साथ जोड़ रही हूँ मैं, और जो भी सरकार की नीतियाँ हैं, चाहे वो केंद्र की हो चाहे राज्य की हो, उनको उनका पूर्ण लाभ मिले, वो भी उसके भागीदार बने, उसकी भी मैंने जानकारी दी है।
तो आपने देखा हमारे साथ जो भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष थी श्रीमती बेबी रानी मौर्य जी मौजूद थी और उन्होंने बताया कि किस तरीके से प्रदेश और केंद्र की सरकार काम कर रही है दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए, और दलित पिछड़ों का जो सम्मान है वो भारतीय जनता पार्टी में सुरक्षित है। इसी बात को उन्होंने इस सम्मेलन में रखा है और उन्होंने कहा है कि आप हमारे साथ जुड़िए, यानी भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़िए, आपकी आवाज हम बनेंगे और पार्टी के सामने रखेंगे। आपका हित, आपका सम्मान भारतीय जनता पार्टी में सुरक्षित है। Gautam Budh Nagar से वीडियो जर्नलिस्ट कपिल सोलंकी के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।